नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। कैसे हैं सभी और कैसे चल रही है आप सभी की तैयारी? अभी ईपीएफओ के लिए आ, को लेके उसके एग्ज़ाम डेट को लेके बहुत सारी चीज़ें वायरल हो रही हैं और एक जो सटीक इन्फॉर्मेशन है वो आप तक पहुंचाना मेरा कर्तव्य है, जो हमेशा पहुंचाता रहता हूं। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा और सेशन पसंद आए तो लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा, अपने मित्रों के साथ साझा जरूर कर दीजिएगा। ईपीएफओ का जो आपका एग्जाम डेट वायरल हो रहा है और क्या सटीक एग्जाम डेट हो सकती है उस सबकी समग्र जानकारी लेके मैं आपके सामने आया हूँ। अभी आप देखोगे तो एक जो ये ऐसा टाइप में एक लेटर जो है ये बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। हालांकि ये मैं बता दूं कि ये वायरल में बहुत ज़्यादा सच्चाई भी है, ऐसा नहीं है कि ये झूठ है। लेकिन जो बहुत सारे बच्चे परेशान होते हैं क्योंकि ईपीएफओ बहुत सारे एग्जाम एक साथ करवा रहा है, कौन कौन से करवा रहा है वो भी मैं आपको बता दूं। पहला तो ईपीएफओ जो ईओ, एओ और ईपीएफसी का एग्जाम करवा रहा है, जो इससे पहले करवाता है वो आपका करवा रहा है यूपीएससी। एक आपकी संस्था यूपीएससी करवा रही है जिसे ईओ की करवा रही है, एओ की करवा रही है और ईपीएफसी इसकी करवा रही है। ये तीन परीक्षाएं जो आपकी हैं वो यूपीएससी कंडक्ट करवाएगी और उससे संबंधित ये पत्राचार था। किसका है? क्षेत्रीय उच्च शिक्षा अधिकारी, ये गोरखपुर से यहाँ पे थोड़ा सा लीक हुआ है। ये विभिन्न जो प्राचार्य प्रधानाध्यापक हैं अलग अलग विद्यालयों के, उनके लिए लिखा गया है। विषय क्या है? संघ लोक सेवा आयोग नई दिल्ली द्वारा ईपीएफओ परीक्षा दिनांक दो सात दो हजार तेईस को आयोजित किए जाने हेतु तो परीक्षा केंद्र की सहमति उपलब्ध कराए जाने के संबंध में। तो ये बात तो क्लियर है कि दो जुलाई को आपका इसका पेपर यूपीएससी कंडक्ट करा रहा है और ये क्लियर भी है, पहले से भी इसकी डेट ये डिसाइडेड भी थी, तो इसे कोई इसमें बहुत नई चीजें नहीं है। इसे आप लोग अधूरा मत मानो, इसे आप लोग झूठ मत मानो, मिथ्या ना मानो, ये बिल्कुल सही है। दो जुलाई को आपका क्या हो जाएगा, संभवतः ईपीएफओ के कौन से पद के लिए ईओ, एओ और ईपीएफसी जो आपके कौन करा रही है, जो यूपीएससी करा रही है वो कराएगा। ईपीएफओ एक दूसरा करा रहा है जिसे एनटीए, एनटीए कंडक्ट करा रही है और ये जो दो पद हैं ये एसएसए का है और स्टेनो का पद है जिसमें बारह सौ चौहत्तर, एक सौ पचासी, लगभग अठारह सौ उनसठ पद जो हैं, ठीक है, वो आपका एनटीए करा रहा है। वो इसकी डेट नहीं है, इसकी जो डेट है ये हो सकता है कि एनटीए इस डेट से पहले भी करा सकता है। बहुत सारे बच्चे दिमाग में ये लेके चल रहे हैं कि अच्छा ये पहले आया था तो पहले ये बाद में होगा, तो हो सकता है कि इसके बाद जो आपका एसएसए का और कौन सा स्टेनो का आ रहा है वो बाद में होगा, दो जुलाई के बाद में होगा, ऐसा नहीं है। एनटीए के पे, एनटीए के पास ऊपर से हमेशा आदेश रहते हैं कि जब आपका फॉर्म का लास्ट डेट हो विद इन थर्टी डेज के अंदर आपका पेपर कंडक्ट करा लो। ये आप पिछली परीक्षा में देखे भी होंगे और इसमें भी वैसा हो सकता है। तो अभी आपका देखा जाए तो ईपीएफओ की फॉर्म्स चल रहे हैं और ये अप्रैल छोड़ दिया जाए मई, आपका देखा जाए तो जून के इस महीने में जो ईपीएफओ का एसएसए ईपीएफओ एसएससी की बात किया जाए, किसकी बात किया जाए, एसएससी की बात किया जाए और स्टेनो की बात किया जाए, ये दोनों ही पेपर एक ही दिन या आसी पास होंगे, ऐसे समझ लो। हो सकता है कई सारे शिफ्ट में हो, बट आसी पास में होंगे। इसमें आपकी क्राइटेरिया अलग है, इसमें थोड़ी क्राइटेरिया अलग है, इसमें आपकी ग्रेजुएशन है, इसमें आपका जो ट्वेल्थ है बस वो है। पैटर्न भी एग्जाम का अलग है, इसमें तीस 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 पचास दस है और इसमें पचास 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 ऐसे कर पचास पचास सौ का है पैटर्न। वो आप समझ पा रहे हो, इसकी डिटेल मैं आपको अलग से दे रखा हूँ। तो इसके जो संभावित तिथि है वो जून 2023 है, ये मैं आपको बता रहा हूँ। इसके बाद कभी भी हो सकता है, इससे पहले तो मुश्किल है, बट इसके बाद कभी भी हो सकता है। इस बात को आप ईपीएफओ के जो बच्चे एसएससी और स्टेनो की तैयारी कर रहे हैं, मैं उनके लिए कर रहा हूँ। बाकी जो बच्चे ईओ की तैयारी कर रहे हैं, एओ की तैयारी कर रहे हैं या फिर ईपीएफसी की तैयारी कर रहे हैं, वो अपनी तैयारी में थोड़ी सी तेजी तो ले ही आओ। आप में सर्टेन सारी चीज़ें है ही हैं, सब कुछ आपका पहले से क्लियर है, आपका पैटर्न भी नहीं बदला है। इनका एसएससी और स्टेनो वालों का थोड़ा सा पैटर्न भी बदला है क्योंकि इसे एनटीए करा रही है, वो यूपीएससी करा रही है, तो आप प्रीवियस ईयर पेपर के तर्ज पे अपनी तैयारी जारी रखो। बाकी जो एसएससी वाले हैं, स्टेनो वाले हैं, इनकी तैयारी के लिए टीम Pariksha Plus बिल्कुल नए पैटर्न पे बहुत ही मिनिमम प्राइस में बच्चों पाँच सौ निन्यानवे रुपए में, पाँच सौ निन्यानवे रुपए में पूरा का पूरा ये कोर्स आपको करा रही है। इसमें जीएसटी एप्लीकेबल होगा, वहां पे आप देख लीजिएगा। इसमें आपको सारी की सारी लाइव क्लासेस, उसकी रिकॉर्डेड क्लासेस, सारे वेल अपडेटेड नोट्स, मतलब कि जो बुकलेट हो सकती है जो पीडीएफ फॉर्म में आपको दी जा रही है, ई बुक है, वो आप प्रिंट कराओगे तो आपके पास हार्ड कॉपी एकदम बुक की तरह हो जाएगी, स्पाइरल करा के वो आपको नोट्स दिए जा रहे हैं। प्लस आपको इसमें कुछ कॉम्प्लीमेंट्री टेस्ट दिए जा रहे हैं और सारी इसमें क्या दिया रही है, गाइडेंस दिया जा रहा है। तो बहुत विधिवत कोर्स चल रहा है, बहुत सारे बच्चे इसमें इनरोल हो चुके हैं, उनको मैं साधुवाद करना चाहूँगा, उनको मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। आप भी इस कोर्स से जुड़ सकते हो। बाकी कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आपको ईपीएफओ के संबंधित चाहिए तो आप नीचे जो आपका कमेंट बॉक्स है उसमें कमेंट करके हमसे जानकारी ले सकते हो। हम आपके प्रश्नों का जवाब देने के लिए हमेशा तत्पर रहेंगे। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, सेशन को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं, धन्यवाद सभी का।